वास्तुशास्त्र की यह सत्ताईस टिप्स आपके घर को खुशहाल बना देगा। नंबर एक, अपने घर के नल से पानी को टपकने ना दें, इससे आपके घर में आर्थिक संकट आ सकती है। नंबर दो, घर में टूटे फूटे बर्तन का इस्तेमाल ना करें। नंबर तीन, छत पर रखे पानी की टंकी से पानी का रिसाव ना होने दें, घर में नकारात्मक ऊर्जा प्रवेश करती है। नंबर चार, वास्तु नियम के अनुसार ही पूजा घर बनवाएँ और किसी भी देवी देवता का एक से अधिक तस्वीर या मूर्ति ना रखें। नंबर पाँच, तिजोरी में हल्दी के कुछ गांठ एवं चावल को पीले करके पीले वस्त्र में गांठ बांध कर रखें, इससे धन धान्य में वृद्धि होती है। नंबर छः, प्रतिदिन घर में सुबह शाम कपूर अवश्य जलाएँ, इससे सकारात्मक ऊर्जा का प्रवेश होता है। नंबर सात, सप्ताह में एक बार गुरुवार को छोड़कर समुद्री नमक से घर का पोछा लगाएँ, घर में खुशी, शांति और समृद्धि बनी रहती है। नंबर आठ, घर में कहीं भी मकड़ी के जाले ना रहने दें। नंबर नौ, घर में कहीं भी कचरा और जल का जमाव ना होने दें। नंबर दस, घर के छत पर कूड़े, बाँस या टूटे हुई चरपाई ना रखें। नंबर ग्यारह, कभी भी ब्रह्म मुहूर्त या संध्या काल में झाड़ू ना लगाएँ और झाड़ू को हमेशा ऐसी जगह रखें जहां बाहर से आने वाले किसी भी अतिथि को दिखाई ना दे। झाड़ू को बेड के नीचे कभी ना रखें। नंबर बारह, घर के आईना, घर की आईन कोण एवं उत्तर दिशा को हमेशा साफ और खाली रखें। नंबर तेरह, वॉशरूम को हमेशा गीला ना रखें, इससे नकारात्मक ऊर्जा घर में प्रवेश होती है। नंबर चौदह, दक्षिण या पश्चिम दिशा को हल्का या खाली ना रखें, इससे करियर में स्थिरता के लिए शुभ नहीं माना जाता है। नंबर पंद्रह, घर की दीवारों, पर्दों या चादर में जामुनी, काले या फिर बैंगनी रंगों का प्रयोग ना करें। नंबर सोलह, घर में सीढ़ियों को पूर्व से पश्चिम या उत्तर से दक्षिण की ओर ही बनवाएं, कभी भी उत्तर पूर्व से सीढ़ी ना बनवाएं, इससे आपको आर्थिक नुकसान और स्वास्थ्य में हानि का सामना करना पड़ सकता है। नंबर सत्रह, घर के दीवारों या छत पर दरारें ना पड़ने दें, अगर ऐसा होता है तो इसे तुरंत ही भरवा दें। घर में दरारों का होना अशुभ माना जाता है।
नंबर अठारह, बिस्तर के सामने आईना कभी ना लगाएं, क्योंकि सोते हुए व्यक्ति का परछाई बनना अशुभ माना जाता है। नंबर उन्नीस, अपने बेडरूम में किसी भी देवी देवता का तस्वीर या मूर्ति ना लगाएं। नंबर बीस, बेड पूर्णतः लोहे का ना होना चाहिए, इससे आपको आपके स्वास्थ्य को हानि हो सकती है। नंबर इक्कीस, बेडरूम के बल्ब का रंग लाल नहीं होना चाहिए, नीले या फिर हरे रंग का बल्ब का इस्तेमाल किया जा सकता है। नंबर बाईस, फटे हुए बेडशीट, फटे हुए पर्दे या फटे हुए तकिए का इस्तेमाल ना करें। नंबर तेईस, रविवार के दिन कभी भी तुलसी माता को जल अर्पित ना करें। नंबर चौबीस, बेडरूम के दरवाजे के सामने और छत के नीचे पलंग नहीं लगाना चाहिए। नंबर पच्चीस, बेडरूम में जूते, चप्पल, फटे पुराने या फिर आवाज़ करने वाले कोई भी सामान ना रखें, इससे घर में नकारात्मक ऊर्जा प्रवेश करती है। नंबर छब्बीस, खाना खाने के बाद थाली में हाथ कभी ना धोएं, इससे माता लक्ष्मी रुष्ट हो जाती है। नंबर सत्ताईस, झाड़ू को कभी भी पैरों पैर ना लगाएं और ना ही झाड़ू को कभी खड़ा रखें। दोस्तों, यदि यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो कृपया हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें। जय हिंद।